ऑढ़ो गाइद मेरी ऐप्के सार्क है जा रही आज जो आधिए हो nuclear कनी इसे घर पर पर क्यासे बनाग का सकती है वह अंबको सिखांगे जारी हूं वीडियो स्टार्ट करने पहले ऑगर आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नगातों किया है तो कर लीजे and don't forget to press the bell icon जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पौछ सके तो सबसे पहले मैंने कडाई चड़ा दी है उसमें मैं एक कटोरी मावा डाल दूँगी मावा खोया आप जो कहते हूं और इसकी आज को आपको धीरे कर देना है नहीं तो यह नीचे से लग सकता है इसका आपको सबसे जादा ध्यान देना है कि यह तहीं से लगे ना तो कि इसको लगने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है तो हम इसको अच्छे से भूलेंगे जो हमारा मावा है आपको हिलाते रहना है और आज को दीमे ही रखना है नहीं पर यह नीचे से चल सकता है इसको बस दो मिन्ट और मैं करूँगी अब आप देख सकते हैं यह हमारा हो चुका है हम इसकी गैस की आज बंद कर देंगे आप इसको हिलाते रहें क्योंकि जो कडाई का तलवा है वो गरम है तो इससे यह सर सकता है नीचे से इसको लग सकता है अब हम इसी कडाई में तो आपको कडाई में ही जो बाकी का प्रोसेस है में कडाई में ही करेंगे थोड़ा थंडा हो चुका है पर थोड़ा गरम होना चाहिए अब हम इसमें एक कप चीनी जाल देंगे उद्रेट को थोड़ा पीज़िया और थोड़ा थंडा कर दिया है आप इस खेनी को मैंने आप चाहिए ले सकते हैं चीनी ले सकते हैं उसे घर पर पीश सकते हैं आपको चीनी को अच्छी से मिक्स कर लेना है अपने मावा के साथ मिला है तो चीनी ने अपना पानी जो है वो छोड़ना शुरू तो अब हम इसमें गड़ी का गुड़ादर डाल देंगे और इसे मिक्स करें आप घर पे जो गड़ी आती है गड़ी का गोला जो आता है उसे भी आप कद्दू कस कर सकते हैं यहां फिर बजार से आप ले आए गड़ी आज का लोगों पास इता टाइंग नहीं होता है तो बजार से लिए आते हैं पर आप जोर करना चाहें तेस में को मैंने तो गड़ी का भाड से फैक्केट लिया है आप चाहे तो घर पे भी कर सकते हैं यह जो हम गड़ी के लट्टू बनाएंगे बहुत ही जटपट घर पर बन जाते बस आप देखेंगे 10 मिन में यह आपका गड़ी के लट्टू घर पर बन जाएंगे थोड़ा साब गड मुझे इसमें गड़ी कम लग रही थी तो मैंने इसमें आदी का टोड़ी के आसपास और गड़ी का बुड़ाता डाल दी है अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूं अब हम इसको एक डोड़ी बना कर रग दिया है अब मैं इसके लड़ू फजाएंगे देखेंगे अब कर दोड़ी रग दिया है कर दोड़ी तरह कर दोड़ी देखें ने लड़ू बना लिया अब दूसरी तरह कि यह मैंने प्लेट में गरी का वो ले लिया बारूदा अब इसमें इसको अच्छे से ओवर कोट कर देंगे और इसको रखेंगे अब मैं दूसरा लूँगी यह बिल्कुल बजार जैसे बनकर तयार होते हैं धर पर आप एक बार बनाईएगा और मुझे कामेंट करके जरूर बताईएगा कि आपके एक ऐसे घर पर बनेंगें अब यह लड़ू हमारा बन गया है अब हम घरी के बुडादिस इसे कोट कर लेंगे है इसे हम सारे अपने के आप अजया है कि इसे बस मैं बन कर तेयार हो जाती है मिठाई इसमें आपको कोई जटपट कुछ नहीं करना पड़ता इस जटपट बनने वाली रैसीपी है वाली प्रस्तारी आप प्रस्ते जब आपका मीठा खाने का करें आप इसको बनाए और थाए। आप चाहे तो जब आप इसमें मिक्स कर रहे हैं तब आप चाहे तो इसमें ड्राइ फ्रूट्स मिक्स कर सकते हैं या फिर अगर आपको इलाइची का टेस्ट पसंद रहे हैं तो आप इसमें मिक्स कर सकते हैं मेरे घर में नार्य के लड्डू सादे पसंद है तो इसमें मैंने इसमें कुछ आज्टने कीए है आप चाहें तो ड्राइ फूर्ट्स चाहिए और यहां पर इलाइची जो भी आपको पसंद आया है आपके घरवालों को पसंद हो वो आप इसमें डाल सकते हैं जब कि देए सकते हैं सारे लड्डू बनकर थेयार हो चुके हैं मैं इसको कोटिंग कर लूँगी सबको अब हम सारे को ऐसे ही कोटिंग कर लेंगे जब स्था कर दोड़ कर दो माईब प्रृड़् घर जब रहा हैं